आखिर अयोध्या में राम मंदिर स्थापना में खान जोडी को क्यों नहीं बुलाया गया? सल्मान, शाहरुख और आमिर खान को राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा का नियौता क्यों नहीं मिला? दोस्तों, राम जन्म भूमी आयोध्या में प्रभुश्री राम के बाल अवतार, राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा को अब बस 9 दिन ही शेश बचे हैं 22 जन्वरी को होने जा रहे राम मंदिर स्थापना में केवल अयोध्या वासियों को ही नहीं बलकि संपूर्ण भारत राष्ट्र को इस दिन का बेसबरी से इंतजार है दोस्तों, आपको बता दे कि 22 जन्वरी को होने जा रहे प्राण प्रतिष्ठा समारोह में देश के 3000 से ज्यादा वी वी आईपी लोगों को आमंतरन भेजा जा रहा है जिसमें बड़े बिजनसमैन, अधिकारी, खेल जगत की हस्तियां तो फिल्मी एक्टर्स भी शामिल होंगे लेकिन सुनने में आ रहा है कि बॉलिवुड की खान जोडी सलमान, शाहरुक और आमिर को न्योता नहीं दिया गया है जहां एक तरफ सभी मशहूर हस्तियां प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शिरकत करेंगे तो सलमान, शाहरुक और आमिर खान को इंविटेशन तक नहीं मिला आखिर अयोध्या में राम मंदिर स्थापना में खान जोडी को क्यों नहीं बुलाया गया और इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि आखिर कौन से वी आईपी पर्सन और सिलेब्रिटीज है जिनको प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंतरन भेजा गया है सब कुछ जानने के लिए बस वीडियो के साथ अंत तक बन रहे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सीता राम टीवी पर आगे चलने से पहले अगर आप सच्चे सनातनी राम भक्त है तो इस वीडियो को एक लाइक करके कॉमेंट में जय श्री राम जरूर लिखे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए वीडियो में आगे चलते है दोस्तों अयोध्या में बन रहे अलौकिक श्री राम मंदिर में राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होना तै है जिसके लिए आज से ही 11 दिवसिय अनुष्ठान प्रारंभ कर दिया गया है और प्रभू श्री राम की अयोध्या नगरी को पूरी तरह से सजा दिया गया है दिलहन की तरह सच्चुकी राम जन्म भूमी अयोध्या को सभी उत्सुकता वश निहार रहे हैं आपको बता दे कि राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा में देश की सभी जानी मानी हस्तियों को लाल भगवा रंग से सजे आमंतरन पत्र भेजे जा रहे हैं भारत देश के सबसे अमीर व्यक्ती और बड़े बिजनेसमैन मुकेश अंबानी गौतम अडानी से लेकर योग गुरु बाबा राम देव और बागेश्वर धाम के पीठा धीश्वर धीरेंद्र शास्त्री को भी निमंतरन पत्र दिया गया है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो राम मंदिर उद्घाटन में बड़े-बड़े नेता अभिनेता, बॉलिवूड कलाकार और क्रिकेट और दियोग जगत की मशहूर हस्तियों को आमंतरित किया गया है राम जन्म भूमी तीर्थक्षेत्र ट्रस्ट के मुताबिक करीब साथ हजार लोगों को प्राण प्रतिष्ठा में पधारने का नियोता दिया गया है जिसमें चार हजार तुसंत है और दो हजार से ज्यादा अन्य दिगज लोग है दोस्तों आपको बता दे कि जितना भव्य राम मंदिर है उतना ही दिव्य प्राण प्रतिष्ठा का निमंतरन पत्र है जिसमें भगवान राम का भव्य मंदिर तथा उनके बाल स्वरूप की छवी अंकित है साथ ही निमंतरन पत्र में एक पुस्तिका भी साथ में दी जा रही है जिसमें राम जन्म भूमी आंदोलन में शामिल लोगों की जानकारी मुदृत की गई है भगवान राम की मूर्ति स्थापना और प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश के सीम योगी आदित्यनात की देखरेक में किया जा रहा है इस समारोह में भारत के प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी मुख्य अतिति के रूप में आमंत्रित है और इस भव्य समारोह में भाशन देने के लिए तयार है भाजपा के दिगज नेता लाल कृष्ण आडवानी को भी निमंत्रन पत्र भेजा गया है क्योंकि इन्होंने ही राम जन्म भूमी आंदोलन की नीव रखी थी और इस आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाई थी अन्य खास लोगों की बात करें तो उद्योग पती रतन टाटा आर एस एस यानि राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग के प्रमुक मोहन भागवत और योग गुरु बाबा राम देव को भी निमंत्रन पत्र भेजा गया है राज नैतिक गलियारे की बात करें तो प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए पक्ष और विपक्ष के सभी दलों के नेताओं को आमंत्रन पत्र भेजा गया है लेकिन कांग्रेस के राष्ट्रिय अध्यक्ष, मल्लिकारजुन खडगे और सोनिया गांधी इस समारोह में शामिल नहीं होंगे क्योंकि वह इस समारोह को प्राण प्रतिष्ठा न बता कर बीजेपी और आरेसेस का एक चुनावी एजेंडा बता रहे है इसके अलावा राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, एनसेपी अध्यक्ष शरत पवार और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव को भी इस समारोह में शामिल होने का न्योता नहीं दिया गया है और जब बाद में निमंतरन पत्र दिया गया, तो अखिलेश यादव ने निमंतरन पत्र को अस्विकार कर दिया खैर, चलिए, अब बात कर लेते हैं क्रिकेट के दिगज कलाकारों की, जिनको प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने का न्योता मिला है जि हाँ, क्रिकेट के गौड कहे जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर भी राम मंदिर की स्थापना में शामिल होंगे इसके अलावा पूर्व कप्तान विराट कोहली को भी प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने का न्योता मिल चुका है यही नहीं 1992 में मारे गए कार सेवकों के परिवार जनों को भी समारोह में शामिल होने के लिए आमंतरन पत्र भेजा गया है राम जन्मभूमी तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के मुताबिक पूरे भारत वर्ष से प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए चार हजार संतों को नियोता भेजा गया है इसके अलावा ट्रस्ट के महा सच्चेव चंपत राये ने कहा है राम मंदिर उद्घाटन में शामिल होने के लिए पचास देशों के एक-एक प्रतिनिधी को भी शामिल करने का प्रयास अभी जारी है वही न्यूज एजनसी प्रेस ट्रस्ट आफ इंडिया के मताबिक श्री राम जन्म भूमी तीर्थ की शेत्र ट्रस्ट ने मशहूर रामायन के उन कलाकारों को भी प्राण प्रतिष्ठा समारोह में आमंतरित किया है जिन्होंने प्रभूश्री राम और माता जानकी के किरदार को बखुबी निभाया है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ अरुन गोविल और दीपिका चिखलिया जी की ये भी राम मंदिर उधगाटन में शामिल होंगे चलिए अब बात करते हैं बॉलिवुड गलियारे से कौन-कौन इस प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने जा रहे हैं यह निमंतरन पत्र बॉलिवुड के बिग बी सदी के महानायक अमिताब बच्चन से लेकर साउट फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार ठलाईवा रजनीकांत तक को दिया गया है यही नहीं बॉलिवुड के जाने माने एक्टर एक्ट्रेस, माधुरी दीक्षित, अजय देवगन, सनी दियौल, आयुसमान खुराना, अनुपम खेर जैसे कई कलाकार प्राण प्रतिष्ठा कारेकरम में शामिल होंगे इसके अलावा बॉलिवुड के खिलाडी कुमार कहे जाने वाले अक्षय कुमार को भी निमंतरन भेज दिया गया है यही नहीं बॉलिवुड एक्टरेस कंगना रनौत भी इस प्राण प्रतिष्ठा में शिर्कत करेगी कंगना को राम मंदिर उधगाटन में शामिल होने का निमंतरन मिल चुका है जिसकी जानकारी उन्होंने इंस्टा स्टोरी के माध्यम से शेयर की है दोस्तों बॉलिवुड के उम्दा डायरेक्टर राजकुमार हिरानी, संजय लीला भनशाली और एक्शन फिल्म डायरेक्टर रोहित शेटी को भी समारोह में जाने का निमंतरन पत्र प्राप्त हो चुका है यही नहीं साउत के बड़े-बड़े सुपरस्टार को भी रामलला प्राण प्रतिष्ठा का निमंतरन पत्र मिल चुका है जिसमें सुपरस्टार चिरंजीवी, मोहनलाल, धानुष, प्रभास और कांतारा फिल्म एक्टर रिशब शेटी शामिल है इसी लिस्ट में अब एक बॉलिवूड सलिप जोडी का नाम भी जुड़ चुका है जी हाँ, रणबीर कपूर और आलिया भट दोनों को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का नियोता मिल चुका है कार्ड हाथ में लेकर और स्माइल करते हुए कपल की फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जब फिल्म जगत की बात चल ही रही है तो आपको बता दे कि 2019 में जब माननिय सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर के पक्ष में फैसला रखा था तो बॉलिवुड की कई हस्तियों ने इस निर्णय को सराहा था जैसे तापसी पन्नू और विवेक ओबिरॉय ने सोशल मीडिया के जरिये अपनी खुशी जाहिर की थी लेकिन उस वक्त बॉलिवुड के खांस सलमान, शाहरुक और आमिर खान ने अपनी तरफ से कोई प्रतिक्रिया साजा नहीं की थी शायद यही कारण है कि किंग खान, शाहरुक खान, भाईजान सलमान खान और मिस्टर परफेक्शनिस्ट के नाम से पहचाने जाने वाले आमिर खान को राम लल्ला प्रान प्रतिष्ठा समारों में शामिल होने का न्योता नहीं दिया गया है दोस्तों आगे हम आपको बता देते हैं कि इस समारों में कवी, लेखक, संगीतकार, न्यायाधीशों, वैज्ञानिक, पत्रकारों, पूर्व नौकरशा, सेवा निवरित, सैन्य अधिकारी, वकील, पदमश्री और पदम विभूशन से सम्मानित हस्तियों को भी आमंतरित क किया गया है, विश्व हिंदू परिशद विहिप प्रवक्ता शरद शर्मा ने बताया है कि हमने उन पत्रकारों को भी आमंतरित किया है, जिन्होंने अपनी रिपोर्टिंग के माध्यम से राम मंदिर आंदोलन का समर्थन किया था, इसके अलावा शरद शर्मा ने बताया क VVIP को बारकोड पास के जरीए एंट्री दी जाएगी तो दोस्तों यह थे वह लोग जिनका भगवान श्री राम के बाल स्वरूप रामल अल्ला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का न्योता मिला है उम्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों आपको क्या लगता है? क्या यह समारोह बीजेपी का कोई चुनावी एजेंडा है? क्या बॉलिवुड के खान कहे जाने वाले सलमान, शाहरुक और आमिर खान को प्राण प्रतिष्ठा का न्योता मिलना चाहिए? या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को वाटसेप के जरीए जरूर भेजें, फिर से मिलेंगे सनातन धर्म से जुड़ी खबरों के साथ धन्ये ज़िए